सभी प्यारे साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएसएफ की जॉब प्रोफाइल के बारे में। आप सभी को पता है कि SSC GD की भर्ती में बहुत सारे कैंडिडेट एसएसएफ को पहली चॉइस देते हैं। तो क्यों पहली चॉइस देते हैं, इसमें क्या बेनिफिट होते हैं, वो सारी चीजें हम जानेंगे। इसमें कितनी सैलरी मिलती है, कितनी छुट्टियां मिलती हैं, प्रमोशन कैसे होता है, कौन सी आपको यूनिफॉर्म मिलती है, कौन सा हथियार वेपन आपको यूज करने के लिए मिलता है, ट्रेनिंग कहाँ होती है, कौन करवाता है, वो सारी चीजें इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएंगी। आप सभी को कमेंट करके जरूर बताना है कि आपने 2025 की भर्ती या 2024 में अपनी पहली चॉइस कौन सी फोर्स भरी है। अब आगे बढ़ते हैं और सारी चीजें आप सभी को क्लियर करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आपको सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ते हैं तो देखो, इससे पहले आपको बता दें जो भी बच्चे SSC GD 2025 की तैयारी कर रहे हैं वो मिशन वर्दी बैच में एनरोल कर सकते हैं। केवल सिक्सटी नाइन रुपीज में ये बैच आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। ये हमारे application Study for Dreams 2.0 पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आपको लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, doubt solving and practice classes मिल जाएंगी, पीडीएफ ई नोट्स मिल जाएंगे। इसके साथ ही काफी सारा फ्री मटेरियल भी आप सभी के लिए वहां पे अपलोड करवाया जा रहा है, जिससे कि आप मल्टीपल एग्जामिनेशन की तैयारी वहां पे कर पाए, जिसमें आपको हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, सभी सब्जेक्ट वाइज वहां पे अपलोड करवाए जा रहे हैं। सेक्शनल आप टेस्ट दे सकते हैं, वो भी आप फ्री में दे सकते हैं। तो फ्री में भी बहुत सारा कंटेंट रेगुलर हम वहां पे अपलोड करवा रहे हैं और बहुत ही जल्दी बहुत सारा कंटेंट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और कुछ कंटेंट ऑलरेडी वहां पे अपलोड हो चुका है और बाकी का अगर आपको कोर्स में पढ़ना है तो आप कोर्स में पढ़ सकते हैं, आईटीबीपी की तैयारी कर सकते हैं, ड्राइवर की, टेरिटोरियल आर्मी की तैयारी कर सकते हैं, SSC GD की कर सकते हैं। इसके अलावा आपको काफी सारी चीजें मिल जाएंगी। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फटाफट से जाइए और एप्लीकेशन Study for Dreams 2.0 को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आपको आने वाले एग्जामिनेशन में हेल्प मिल पाए। सबसे पहले मैं बात करूंगा देखो एसएसएफ। एसएसएफ की जो फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो सेक्रेटेरिएट सिक्योरिटी फोर्स, यानी कि सचिवालय सुरक्षा वाली आपकी फोर्स का नाम है। और ये जो फोर्स है एक सिविल फोर्स की तरह वर्क करती है। इसकी जो ड्यूटी की लोकेशन है वो भी आपकी ऑलमोस्ट फिक्स रहती है, एक ही जगह आपको काम करना है, बार बार आपको रीलोकेट होने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपकी कहीं पे बॉर्डर पे पोस्टिंग हो जाएगी या कहीं पे रिमोट एरियाज में आपकी पोस्टिंग होगी, ऐसा नहीं है। ये सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बेस्ट जॉब है। साथ ही में अगर आप चाहते हैं कि आपको किसी दूसरे एग्जामिनेशन की तैयारी करनी है तो उसके हिसाब से और भी बेस्ट है। कैसे है वो अभी आपको मैं क्लियर कर दूंगा। आगे बढ़ते हैं तो देखो यहाँ पे जो सैलरी होती है वो सबसे पहले सैलरी की बात करें तो जो आपकी कांस्टेबल की पोस्ट होती है सीएपीएफ फोर्सेज में, उसके लिए सैलरी निर्धारित है इक्कीस हजार सात सौ से लेकर उनहत्तर हजार सौ रुपए। अगर मैं बात करूं स्टार्टिंग में आपको लमसम चालीस हजार रुपए पर मंथ आपको ये सैलरी देखने के लिए मिल जाएगी लमसम, ठीक है। कम या ज्यादा थोड़ी बहुत हो सकती है क्योंकि एचआरए वगैरह जब आपका बढ़ता रहता है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपकी जो सैलरी होती है वो इंक्रीज हो जाती है।
तो ये यहाँ पे लमसम आपको सैलरी मिल जाएगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखो जो आपकी पोस्टिंग होती है, क्योंकि पोस्टिंग के बारे में बहुत सारे कैंडिडेट जानना चाहते हैं, तो आपकी दिल्ली में पोस्टिंग होती है और हमेशा आपकी दिल्ली में ही पोस्टिंग रहेगी, क्योंकि आप सभी को पता है कि सचिवालय सुरक्षा बल फोर्स है, तो इसका जो काम है सचिवालय से जुड़ी हुई जो इमारतें हैं उनकी सुरक्षा करना है। वहां पे जो भी एंट्री पॉइंट एग्जिट पॉइंट होते हैं वहीं पे इनकी ज्यादातर ड्यूटी लगती है, तो यही इनका काम होता है। काम भी जस्ट अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो हमेशा आपको दिल्ली में रह के ये जॉब करनी है, कहीं रिमोट एरियाज में जाने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आगे बात करें तो देखो यूनिफॉर्म की बात कर लेते हैं, तो यूनिफॉर्म आपको मिलती है खाकी, जो पुलिस की जैसे वर्दी होती है, आपने अगर देखा हो सभी स्टेट में जो खाकी वर्दी होती है वही आपको यहाँ पे अलॉट होती है और वही आपको पहननी होती है। इसके अलावा यहाँ पे सिविल में भी आपकी जो ड्यूटीज होती है वो लगती हैं, जिसमें आपको कोट पैंट वगैरह पहनने होते हैं। तो ये दो तरह के आपका ड्रेस कोड यहाँ पे होता है। बात आती है वेपन की, क्योंकि बहुत सारे लोगों को हथियार से काफी ज्यादा होता है कि भाई अगर फोर्स ज्वाइन कर रहे हैं तो हथियार तो मिलना चाहिए। तो यहाँ पे वेपन का कोई काम नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पे वेपन मिलता नहीं है। तो ये सिविल फोर्स की तरह काम करती है, तो इन्हें हथियार वगैरह की कोई जरूरत नहीं है। क्योंकि जॉब प्रोफाइल की जैसे मैं बात करूंगा, जैसे सचिवालय सुरक्षा वाला है, तो यहाँ पे क्या रहता है, जैसे कि मान के चलो कि सचिवालय के किसी गेट पे लग गए, तो वहां पे क्या है चेकिंग का काम है कि कोई भी गलत चीज या कुछ ऐसा एंटर ना हो जाए, तो वहां पे वो चेक वगैरह करते हैं और एंटर होने देते हैं। तो इसी तरीके से वहां पे प्रोसेस होता है। तो उन्हें हथियार वगैरह की कोई भी जरूरत नहीं होती, इसलिए कोई वेपन यूज नहीं होता है। सिविल वाली फोर्स है तो सिविल की तरह ही यहाँ पे काम करती है। तो जॉब प्रोफाइल भी आपको क्लियर हो गया। इसके अलावा जो आपकी ट्रेनिंग होती है ये 24 वीक्स की आपकी ट्रेनिंग होती है, ठीक है, 24 सप्ताह की ट्रेनिंग होती है, यानी केवल 6 महीने में आपकी जो ट्रेनिंग होती है वो खत्म हो जाती है। जनरली जो आपकी ट्रेनिंग होती है वो दिल्ली पुलिस के द्वारा होती है या फिर सीआरपीएफ के द्वारा करवाई जाती है, दिल्ली में ही आपकी ट्रेनिंग हो जाती है। इन केसेस अगर ट्रेनिंग सेंटर वगैरह खाली नहीं है तो सीआरपीएफ के द्वारा दिल्ली के अलावा दूसरी जगह भी हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, कुछ केसेस में हो जाती है, बट जनरली दिल्ली पुलिस कराती है। दिल्ली पुलिस के पास टाइम नहीं है तो सीआरपीएफ भी इसकी ट्रेनिंग करवाती है। तो ये है आपका यहाँ पे ट्रेनिंग का, तो ट्रेनिंग का पॉइंट यहाँ पे आपको क्लियर हो गया। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कट ऑफ की, तो देखो आपकी ऑल ओवर इंडिया वाइज आपकी कट ऑफ जाती है। एसएससी जीडी की जो कट ऑफ होती है एक्चुअल में आप सभी जानते हैं कि स्टेट वाइज जाती है, बट इसकी जो वैकेंसी होती है वो ऑल ओवर इंडिया के लिए रहती है, तो इसकी जो कट ऑफ लगती है वो ऑल ओवर इंडिया के लिए ही सेम कट ऑफ लगती है, जिसमें मेल की कट ऑफ अलग बनती है और फीमेल की कट ऑफ अलग बनती है, और काफी हाई कट ऑफ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। अगर आप देखेंगे तो 2024 की जो रिसेंट भर्ती चल रही है उसकी जाके एक बार कट ऑफ देख लेना, या फिर मैं TELEGRAM में डाल दूंगा जिसका लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आपको आइडिया हो जाएगा कि इसकी जो कट ऑफ है वो कितनी जाती है, तो TELEGRAM ज्वाइन कर लेना। आगे अगर मैं बात करूं तो छुट्टियां सबसे महत्वपूर्ण चीज है, तो छुट्टी यहाँ पे समझ लो। देखो जो आपकी कैजुअल लीव होती है जैसे सीएल बोला जाता है, 8 छुट्टियां आपको पूरे साल में मिलेंगी। इसके अलावा ईएल होती है आपकी अर्न लीव, ये आप सभी को 30 छुट्टियां मिलती हैं। मेडिकल आपको मिलती है 20 छुट्टियां पूरे साल में, जीएच आपको मिलती है 17 छुट्टियां, आरएच आपको मिलती है 2 छुट्टी। इसके अलावा सैटरडे संडे भी आप सभी को यहाँ पे जब आप छुट्टी जाते हैं तो वो आप सभी के ऐड हो जाते हैं। तो टोटल मिला के लमसम यहाँ पे आपको 160 छुट्टियां लगभग आपको मिल जाती हैं 160 दिन की पूरे साल में।
तो छुट्टियां आपको काफी बढ़िया मिल जाएंगी और दिल्ली के आसपास के अगर आप रहने वाले हैं तो फिर आपके लिए बेस्ट जॉब इससे बढ़िया कोई हो नहीं सकती। इसके अलावा अगर आगे बढ़े तो देखो प्रमोशन, प्रमोशन की अगर मैं बात करूं तो पहला प्रमोशन होता है हेड कांस्टेबल और दूसरा प्रमोशन होता है एसआई। लेकिन इसका जो प्रमोशन है वो काफी ज्यादा स्लो है और जो आपकी फोर्सेज हैं उनके कंपैरेटिवली अगर यहाँ पे देखेंगे तो हेड कांस्टेबल अगर आप मैं बात करूं तो करीब आप 14 से 15 साल में यहाँ पे हेड कांस्टेबल बन पाएंगे और इसके बाद लगभग 5 साल आप सभी को एसआई बनने में लग जाते हैं। तो करीब करीब आप ये मान सकते हैं कि अगर आपका सारा कुछ ठीक ठाक है, आपका जो भी रोल वगैरह है सब एकदम परफेक्ट है, तो उसके अकॉर्डिंग आप ये मान लो कि आप 20 साल में एसआई बन सकते हो, ठीक है, और यहाँ पे 14-15 साल में हेड कांस्टेबल बन सकते हो। तो ये रहता है इसका प्रमोशन का। बाकी का ऑलमोस्ट जो भी इस रिलेटेड चीजें हैं वो मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि आपको एसएसएफ में भर्ती होने के बाद करना क्या है, आपका काम क्या है, छुट्टियां कितनी हैं, सैलरी कितनी है, क्या फायदे हैं, क्या नुकसान, वो भी आपको समझ में आ गया होगा। क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं वो अलग-अलग माइंडसेट के साथ भर्ती होते हैं, तो वो आप समझ लेना कि ये चीजें आप सभी को इसमें मिलने वाली हैं। उम्मीद है कि पॉइंट आप सभी का एकदम से क्लियर हो गया होगा। पढ़ने के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी बढ़िया है, क्योंकि आप ये समझ लो कि लगभग आपकी यहाँ पे 8 आवर्स की ड्यूटी होती है। किसी एक्सेप्शन केस में आपकी 12 घंटे हो सकती है, लेकिन जनरली आपकी जो ड्यूटी लगती है वो 8 घंटे की लगती है। इसके बाद 16 घंटे आपके पास होते हैं और 16 आवर्स आप कैसे भी यूज करें, अपने स्टडी के लिए यूज करें, सोने के लिए करें, खेलने के लिए करें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, जो कि काफी सफिशिएंट टाइम है जिसमें आप अपने अच्छे तरीके से किसी भी अदर एग्जामिनेशन की तैयारी करके भी उसे क्रैक कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत। भी अदर एग्जामिनेशन की तैयारी करके भी उसे क्रैक कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for.